आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि Gulzaar, Khasa aala chahar, Sumit, Amit, Diler, Kd के इस साल कितने गाने आएंगे,
यानी इन सब के 2022 में कितने गाने आने वाले हैं वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा।
और हाँ, ये सिर्फ एक अंदाजा होगा पर 90% ये अंदाजा सही ही जाएगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 6 पर आते हैं Diler सिंह खरकिया। Diler kharkiya के इस साल 7-8 गाने ही आएंगे, क्योंकि 2020 और 21 में भी Diler के 7-8 गाने ही आए थे। यानी कि Diler सिंह खरकिया का शेड्यूल ये है कि एक साल में 7-8 गाने ही करेंगे।
तो इस हिसाब से Diler सिंह खरकिया के इस साल 7-8 गाने ही आएंगे, जिनमें रागनियां भी शामिल होंगी।
नंबर 5 Amit saini rohtakiya. Amit saini rohtakiya ने एक लाइव वीडियो में बोला था कि इस साल सिर्फ मिस्टर बाज के साथ 19 गाने आएंगे। तो सिर्फ मिस्टर बाज के साथ 19 गाने आएंगे, तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस साल Amit saini rohtakiya के कितने गाने आएंगे। मिस्टर बाज पंजाब का एक म्यूजिशियन है। नंबर 4 पर आते हैं Kd. Kd के सिर्फ जनवरी में 5 गाने आ चुके हैं और 31 जनवरी को भी एक गाना आएगा। तो इस हिसाब से पता चलता है कि Kd भाई इस साल गाने की बाढ़ लाने वाले हैं। नंबर 3 Sumit goswami. Sumit goswami का हमेशा यही शेड्यूल रहा है कि शुरू से अभी तक देखे तो उस हिसाब से पता चलता है कि 8, 9, 10 गाने ही इस साल Sumit goswami के आएंगे। नंबर 2 Khasa aala chahar. Khasa aala chahar के जनवरी के महीने में 2 गाने आए हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि एक महीने में Khasa aala chahar के 2 गाने आए हैं। तो इस हिसाब से पता चलता है कि अब की बार Khasa aala chahar पिछले साल से भी ज्यादा गाने बनाने वाले हैं, यानी 13-14 गाने वो इस साल लाएंगे। Khasa aala पर मंथ गाने बनाते हैं तो 13 गाने तो इस साल फिक्स ही हैं, क्योंकि जनवरी में 2 गाने आ चुके हैं और बच्चे 11 महीनों के 11 गाने आप लगा लीजिए। नंबर 1 पर आते हैं Gulzaar छानीवाला। Gulzaar छानीवाला के पिछले साल बहुत कम मात्रा में गाने आए हैं, बट ज्यादा तो नहीं, इतना जरूर पता है कि इस साल Gulzaar भाई के लगभग पर मंथ गाने आएंगे, क्योंकि 2022 के पहले ही दिन कोल मिरांडा गाना आया था। और वैसे भी Gulzaar का भी शेड्यूल यही रहा है कि पर मंथ गाने लाएं। अगर पिछले साल को नहीं देखे तो हमेशा Gulzaar छानीवाला का यही शेड्यूल रहा है कि वो पर मंथ गाने बनाते हैं। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताना। ऐसी वीडियो के लिए चैनल।